देखिए, प्रश्न होना तो जायज़ है, तब भी हुए थे, अब भी हो रहे हैं। और ऊपर से हम ठहरे कलयुग के जीव, हमें नॉर्मल सी किसी हॉलीवुड बॉलीवुड की मूवी समझने भी इतना समय लगता है, ये तो भगवान की बनाई हुई मूवी है। सामान्य लोगों की तो क्या ही बात करनी, क्योंकि बड़े बड़े त्रिकालदर्शी वेदवेत्ता लोगों को भी जब भगवान की लीला समझने बैठते हैं तो वो भी भ्रमित हो जाते हैं। वो लोग भी अपने से बड़े किसी भक्त या ज्ञानी की शरण लेते हैं। जैसे कि सनत कुमार ने हनुमान जी की शरण ली थी, भरद्वाज मुनि ने याज्ञवल्क्य मुनि की, गरुड़ देव ने काकभूषणी जी की, काकभूषणी जी ने शिवजी और ब्रह्मा जी की, वात्स्यायन मुनि ने शेषनाग की, जो कि खुद लक्ष्मण हैं, और पार्वती माता ने शिव जी से प्रश्नोत्तर किया था जब उनको भी भगवान की लीला नहीं समझ आई थी। अब सोच लो हम कहाँ और वो लोग कहाँ। हमें कुछ न समझ आने पर हम गाली की शरण लेते हैं। भगवान ने ऐसा क्यों किया, सीता माता का त्याग क्यों किया, वो तो गर्भवती थी, निर्दोष थी, राम तुम तो बुरे हो, तुम कैसे भगवान हो सकते हो। आपको कोई अंदाज़ा भी नहीं है कि आप किसके बारे में बात कर रहे हो। ये वो पर्सन है जिसके सिर्फ उंगली के इशारे से इंद्र भी अमृत वर्षा कर देता है और सारी वानर सेना को जीवित कर देता है। और ऐसे भी लोग हैं जो पूरी लीला को ही झुठला देते हैं। अरे ऐसा कुछ हुआ ही नहीं था, ये तो सब बौद्धों ने और अंग्रेज़ों ने प्रक्षिप्त करके हमारे सारे वेदों और पुराणों को बिगाड़ दिया है। वेल, पुराणों को मानते भी नहीं है। तो ये प्रश्न करने वाले तीन प्रकार के लोग हैं, श्रद्धालु, अश्रद्धालु और द्वेषी लोग। श्रद्धालु वो लोग हैं जिन लोगों को भगवान प्यारे तो हैं, परंतु समझ नहीं आया है कि भगवान ने ऐसा क्यों किया, इसलिए वो जेन्युइनली क्वेश्चन करते हैं कि हमें समझाइए। ये सही तरीका है, कर सकते हो आप ऐसा। फिर आते हैं अश्रद्धालु लोग, जिनको श्रद्धा नहीं है, कहीं यहीं वहीं से आर्टिकल वार्टिकल पढ़ा है और पता चला कि राम ने तो ऐसा किया, रावण अच्छा था, रावण तो मुझे रावण जैसा भाई चाहिए, ऐसा ऐसा, तो वो लोग क्वेश्चन करते हैं। ठीक है, अज्ञानता है, इतनी बड़ी बात नहीं है, पर अगर वो भी जान ले तो वो भी बहुत इजीली समझ जाएंगे ये चीज़ें। फिर आते हैं द्वेषी लोग। ये वो लोग हैं जिन लोगों के मन में भगवान के लिए सिर्फ द्वेष भरा होता है। उनको कितना भी आप समझा लो, आप कितने भी तर्क दे दो, उनके लिए सब सेम ही रहने वाला है। फिर भी इन तीनों के लिए आज हम लॉजिकली, मॉरली और शास्त्रिकली ये सीता त्याग का पूरा गुह्य रहस्य आपके सामने खुला करके रख देंगे। तो पहले हम शुरुआत करते हैं कुछ मिथ बुस्टिंग से। सो सबसे पहली बात तो ये है कि वाल्मीकि जी अकेले नहीं थे जिनको रामायण पता थी। बहुत सारे ऐसे ऋषि मुनि थे, बहुत सारे ऐसे महान पुरुष थे जिनको रामायण पता थी। और सिर्फ अगर वाल्मीकि जी की भी बात करें तो उन्होंने सारा वाल्मीकि रामायण में नहीं लिखा है। उन्होंने रामचरित्र का सिर्फ कुछ ही पोर्शन लिखा था जो मानवों के लिए रहा था। उसके सिवा वाल्मीकि जी ने दो और रामायण भी लिखी है, जिसको आनंद रामायण और अद्भुत रामायण भी कहते हैं। और उन सब से पहले बहुत सारी रामायण बताई गई थी, बोली गई थी, लिखी भी गई थी। जैसे कि हनुमान जी ने सनत कुमार को रहस्य रामायण सुनाई थी। ब्रह्मा जी ने काकभूषुंडी को भूषुंडी यानी कि आदि रामायण सुनाई थी। शिव जी ने माता पार्वती को अध्यात्म रामायण सुनाई थी। फिर अगस्त्य मुनि ने अगस्त्य रामायण, लोमश मुनि ने लोमश रामायण, मंत्र रामायण जो ऋग्वेद में है, सत्योपाख्यान जो वाल्मीकि जी ने मार्कंडेय मुनि को सुनाई थी, वशिष्ठ मुनि ने योग वशिष्ठ रामायण भी लिखी थी। ब्रह्मा जी ने अपने आनंद के लिए एक बिलियन श्लोकों से भरी हुई एक रामायण भी लिखी थी। इन सब के सिवा ब्रह्म रामायण, संबत रामायण, मंजुल रामायण, सांपद रामायण, बहुत सारे रामायण। इन सब के ऊपर वेदव्यास जी ने भी बहुत सारे पुराणों में और महाभारत में भी रामायण की इतनी सारी डिटेल्स दी है कि वो अलग से ऐड होती है। एक और फैक्ट जो शायद आप नहीं जानते होंगे वो ये है कि वाल्मीकि जी ने खुद एक बिलियन बार रामायण लिखी है। उससे ऊपर एक और फैक्ट ये है कि पूरी वानर सेना में जितने वानर है उन सबने अपनी अपनी एक रामायण लिखी थी। तो अब प्रश्न ये आता है कि अगर इतनी सारी रामायण है तो हम सिर्फ वाल्मीकि रामायण के बारे में क्यों जानते हैं? वो इसलिए क्योंकि वो मानवों के लिए बनाई गई थी और सब रामायण वो देवतागण और ऋषिगण के लिए बनाई गई थी। वाल्मीकि रामायण के प्रथम अध्याय में एक श्लोक आता है, it reads like this, दश वर्ष सहस्त्राणि दश वर्ष शतानि च, मतलब कि दश वर्ष सहस्त्राणि दस हजार वर्ष, दश वर्ष शतानि च, उसके अंदर एक हजार और उमेरो, मतलब कि ग्यारह हजार वर्ष। रामो राज मुपासित्वा ब्रह्मलोकम प्रयश्यति, मतलब कि राम जी ने राज्य करके अपने परम धाम को चले गए। तो अगर हम वैसे रामायण को पढ़ने बैठे तो लंका कांड तक तो सिर्फ पचास साल में ख़त्म हो गया था, तो बाकी के दस हज़ार नौ सौ पचास साल का कहाँ है? क्या भगवान ने लीला करनी बंद कर दी थी या फिर ऋषियों ने लिखना बंद कर दिया था? जी नहीं, भगवान ने अपनी अद्भुत लीलाएं भी की थी और ऋषि मुनियों ने उसको डॉक्यूमेंट भी किया था। वाल्मीकि जी ने पचास साल का रामचरित्र आर्ष रामायण मतलब कि वाल्मीकि रामायण में लिखा था। उसके बाद का सारा चरित्र आनंद रामायण में लिखा है। उसमें काफ़ी गुप्त कथाएं भी आती है जो स्वयं भगवान ने किलित करवा दी थी। जैसे सरकार होती है वो अपने सारे दस्तावेजों को दबा देती है, वैसे भगवान ने खुद भी अपनी सारी गुप्त कथाएं दबा दी थी। तो वो सारी गुप्त कथाएं सिर्फ तपस्वी लोग और विद्वानों के पास ही रहती थी। फिर वाल्मीकि जी ने सीता माता की अद्भुत रहस्यमय लीलाओं का वर्णन किया अद्भुत रामायण में। तो ये तो बात हुई कि रामायण कितनी बार लिखी गई है। अब बात करते हैं कि रामायण कितनी बार हुई है। हरि अनंत हरि कथा अनंत, अनंत समय से चलती आई है और अनंत समय तक चलेगी भी। होता यूँ है कि ब्रह्मा जी के एक दिन में जब दो कल्प आते हैं, एक कल्प का दिन होता है, एक कल्प की रात होती है। उसमें से जो दिन होता है उस समय के अंदर पूरे कल्प में टोटल चार अरब बत्तीस करोड़ वर्ष होते हैं हमारे। उस चार अरब और बत्तीस करोड़ वर्ष में भगवान राम एक बार जन्म लेते हैं हमारे यहाँ, जो जनरली चौबीसवें मनवंतर में होता है और अभी चल रहा है हमारा अट्ठाईसवां मनवंतर। अध्यात्म रामायण में एक बहुत ही अद्भुत लीला आती है जिसमें सीता माता को जब राम भगवान बोलते हैं कि आप मत आओ हमारे साथ वन में, तो उसमें सीता माता कहती है कि हे राम, आपने बहुत से संतों से बहुत सी रामायण सुनी होगी, क्या किसी में भी श्री राम सीता के बिना वनवास गए हैं? तो रामायण कितनी बार हुई है? इसकी संख्या के बारे में रामचरितमानस, पद्म पुराण, आनंद रामायण, श्रीमद् भागवतम बहुत सारी जगहों पर लिखा हुआ है।
शायद इसके लिए अलग से वीडियो लगेगा, अगर आपको चाहिए तो बताइए कमेंट में, वो भी बना देंगे। तो उसमें जानने योग्य बात यह है कि उन सब में मेजोरिटी ऑफ डिटेल्स सेम रहती है, पर छोटी छोटी चीज़ें बदल भी जाती है, जिसको कल्प भेद कहते हैं। जैसे कि इस कल्प में पाँच दिन में राम सेतु बना था, तो पिछले कल्प में दो घड़ी में, मतलब कि अड़तालीस मिनट में ही बन गया था। इस कल्प में रावणवध चैत्र कृष्ण चतुर्दशी को हुआ था, तो पिछले कल्प में विजयादशमी को हुआ था। वेल पिछले कल्प में तो सीता स्वयंवर ही नहीं हुआ था, अज्ञातवास था, रावण अलग था, एक बार तो राम सेतु ही नहीं बना था, तो फिर कैसे इन लोगों ने समुद्र पार किया था? किसी को पता है तो कमेंट करो, नहीं पता है कमेंट करो, बता देंगे हम। तो अब मेन क्वेश्चन पे आते हैं कि ये सब हुआ क्यों और कैसे हुआ। तो हुआ यूँ था कि वाल्मीकि जी ने पचास साल का रामचरित्र लिखा, फिर उसको लवकुश को सिखा दिया, जो उन्होंने जाकर राम दरबार में गाया, और फिर वो गाते गाते फिर वहीं रह गए। उसके बाद की रामलीला वाल्मीकि जी आनंद रामायण में बताते हैं। सीरियल में रिकैप होता है, वैसे आनंद रामायण की शुरुआत में भी रिकैप होता है, जिसको सार कांड नाम दिया गया है। उसके अंदर मेजोरिटी ऑफ वाल्मीकि रामायण में जो लिखा है वो सब संक्षिप्त में बता दिया गया है। हालांकि इसमें कुछ और चीज़ें भी ऐड की है, जैसे कि दशरथ कैकेयी का स्वर्ग जाना, युद्ध करना, वहाँ की सारी डिटेल्स, शूर्पणखा के पुत्र का वध और ऐसी बहुत सी चीज़ें लिखी गई हैं। अगर आपको जानना है तो फिर कमेंट करो, बताते हैं इसके बारे में भी। तो आनंद रामायण के एक से नौवें सर्ग में जन्मकांड में सीता त्याग के सारे रहस्य वाल्मीकि जी ने खोल दिए हैं। जैसे कि जन्मकांड में राम जी सीता माँ को कहते हैं कि हे सीते, पत्नी के गर्भ ठहरने के पांचवें मास के बाद व्यक्ति को स्त्री रमण नहीं करना चाहिए। गर्भकाल में तुम्हारी इच्छा भी वन में जाकर विहार करने की थी, इसलिए मैं तुम्हारे गर्भ के आठवें मास में धोबी के लगाए लांछन का बहाना लगाकर तुम्हें महर्षि वाल्मीकि के आश्रम में भेज दूंगा, जहां तुम्हारे पिताजी राजा जनक ने पहले ही सभी दिव्य सुख की सुविधा करके व्यवस्था कर दी है। फिर पांच वर्ष वहां रहकर तुम मेरे पास आ जाना। इसके बाद लोगों के सामने शुद्धि शपथ करके पृथ्वी पर समाहित हो जाना और समय अनुसार पुनः मुझे प्राप्त हो जाना। समझ रहे हो? ये पूरी गुप्त योजना सारे परिवार वालों ने मिलकर बनाई थी, वरना खुद जनक महाराज पिता होकर क्यों कुछ नहीं बोले? हम बताते हैं क्यों। राम जी ने कहा, हे महाराज जनक, आपको अपनी पत्नी सुमेधा के साथ वाल्मीकि के आश्रम में ही पांच वर्ष रहना चाहिए। राम जी की इस बात को राजा जनक और रानी सुमेधा ने सहर्ष स्वीकार लिया। साथ ही सीता जी ने भी हंसते हुए अपने पति की इस बात को समर्थन कर दिया। एक और प्रमाण लेते हैं। राम जी कहते हैं, हे देवी, मैं सब उपाय जानता हूँ, वो तुम्हें बता रहा हूँ। तुमसे संबंधित लोक निंदा का काल्पनिक बहाना करके मैं साधारण मनुष्यों के सामने भयभीत होने का नाटक करके तुम्हें वाल्मीकि जी के आश्रम में छोड़ दूंगा। वहीं तुम दोनों पुत्रों को जन्म दोगी।
अब एक और प्रमाण लेते हैं नारद पुराण से। नारद पुराण उत्तरार्ध 75.52। उन धर्मवेत्ता ने लोकापात के भय से सीता जी को वाल्मीकि के आश्रम में छोड़ दिया तथा सीता जी ने वहां सुखपूर्वक रहने लगी। अब सोचिए, अगर त्याग हुआ है तो सीता जी सुखपूर्वक कैसे रह सकती है? और अगर ये गलत बात हुई है, यहाँ पर भगवान राम ने गलत चीज़ की है, तो वो धर्मवेत्ता कैसे हुए? मतलब बात यह है कि कुछ अंदरूनी लीला ज़रूर हुई है जिसे हम साधारण बुद्धि वाले मनुष्य साधु शास्त्र या फिर गुरु के सहाय के बिना नहीं समझ सकते हैं। तो इसको आज हम यहीं पर विराम देते हैं, वरना रामलीला तो ऐसे जन्मों जन्म तक हम बताते ही रहेंगे। पर हम एक और वीडियो आपके लिए लेकर आएंगे जिसके अंदर और भी प्रश्नों का आपको आंसर देंगे, जैसे कि धोबी ने ऐसा आखिर क्यों किया और रावण का तो वध कर दिया, परंतु धोबी को इतने गंभीर लांछन के बावजूद भी एक भी दिन का कारावास क्यों नहीं किया? सीता माँ ने ऐसा क्या किया था कि धोबी ने ऐसा बदला लिया? धोबी और उसकी पत्नी के पूर्वजन्म के रहस्य और इन सब के पीछे का मार्मिक हिस्सा ये कि ये सब लीला प्रभु करते ही क्यों है, इन सब के पीछे का उद्देश्य क्या है, इन सब का जवाब हम देंगे आपको अगले वीडियो में। तो आज हमने हमारा काम कर दिया, आपको जवाब दे दिया। अब आपकी जिम्मेदारी बनती है आप इसको दोस्तों को भेजो, दुश्मनों को भेजो, परिवार को भेजो, फेसबुक पे भेजो, व्हाट्सएप पे भेजो, कहीं पे भी भेजो, बट इस ज्ञान को फैलाओ, इतने लोगों तक पहुंचा दो कि आज के बाद ये प्रश्न किसी के मुंह से निकले ही नहीं। तो मिलते हैं अगली बार एक नया वीडियो लेकर। तब तक, तब तक क्या, दाल रोटी खाओ और हरि गुण गाओ।